हेलो गाइस, स्वागत है आपका Moviesverse channel के वीडियो में। और आज के वीडियो में हम बात करेंगे marvel की नई सीरीज़ she Hulk के एपिसोड एक के बारे में। तो शुरू करते हैं। marvel की नई सीरीज़ she Hulk का first episode around 35 minutes का है, जिसके अंदर she Hulk की पूरी ओरिजिन स्टोरी कवर की गई है और उसकी ओरिजिन बहुत ही शॉर्ट में हमें बताई गई है। इस एपिसोड के अंदर हमें Bruce Banner as a Professor Hulk देखने को मिलता है। अगर रिपोर्ट्स की माने तो हल्क फर्स्ट और इस एपिसोड के और लास्ट एपिसोड के अंदर दिखने वाला है। इस एपिसोड के अंदर हल्क she Hulk को कैसे अपनी सारी शक्तियों को काबू में रखना है वो सब सिखाता है और ये भी मेंशन करता है कि वो कभी अब ह्यूमन नहीं बन पाएगी, अब वो भी एक सुपर हीरो है। इस एपिसोड के अंदर कई बार टोनी स्टार्क, नताशा और कैप्टन अमेरिका यानी कि हमारे स्टीव रॉजर्स का भी मेंशन होता है। इसकी ओरिजिन में हमें ये बताया गया है कि हल्क और she Hulk दोनों सबसे पहले कार के अंदर कहीं जा रहे होते हैं, जहाँ पर सकार का, सकार प्लेनेट का एक प्लेन उसके सामने आ जाता है और उससे टकरा जाता है। तो हल्क और she Hulk का ब्लड ट्रांसफ्यूज़न हो जाने के वजह से वो she Hulk बन जाती है, जो कि कॉमिक बुक से बिल्कुल डिफरेंट है। जहां कॉमिक बुक के अंदर she Hulk का ब्लड ज़्यादा लॉस हो जाने पर हल्क ने उसे ब्लड डोनेट किया, इसलिए उसके अंदर she Hulk आ जाती है, जो कॉमिक बुक से बिल्कुल डिफरेंटली बताया गया है। और वैसे देखने जाए तो इसका हिंदी डबिंग भी मुझे थोड़ा सा अच्छा लगा है, इंग्लिश में भी मैंने देखा है, उसमें भी अच्छा ही है। अगर मेरी तरफ से मैं बात करूँ तो she Hulk का फर्स्ट एपिसोड मुझे ठीक ठाक लगा। इसमें कोई हल्क के सिवा कोई भी एमसीयू के कैरेक्टर का कैमियो नहीं है। और हाँ, इसके अंदर एक पोस्ट क्रेडिट सीन भी है, जिसके आगे के एपिसोड से कुछ लेना देना नहीं है, बस सिर्फ कॉमेडी के लिए रखा गया है। सो एट द एंड में बात करूँ तो ये एपिसोड मुझे एकदम ठीक ठाक लगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.